क्या मिला G20 समिट से पहले ट्रैफिक दुरुस्त करने के लिए खोला खजाना, एम्स के बजट में कटौती, RML-सफदरजंग का बढ़ा, दिल्ली पुलिस को 15% ज्यादा राशि। विशेष संवाददाता, नई दिल्ली। दिल्ली के लोगों ने पिछले साल 1.75 लाख करोड़ से ज्यादा इनकम टैक्स दिया, उसमें से सिर्फ 325 करोड़ दिल्ली को दिए गए। महंगाई से कोई राहत नहीं दी। अरविंद केजरीवाल, CM, दिल्ली। केंद्र सरकार ने एम्स के बजट में कटौती कर दी है, लेकिन दिल्ली के अपने बाकी चारों अस्पतालों का बजट बढ़ा दिया है। अमूमन हर साल एम्स के बजट में बढ़ोतरी होती थी। पिछले साल एम्स को 4190 करोड़ रुपए दिए गए थे, जो इस बार घटकर 4134.67 करोड़ हो गया है। केंद्र ने सबसे ज्यादा बढ़ोतरी RML अस्पताल के बजट में की है। पिछले साल इसका बजट 1,09,580 करोड़ था, जो इस बार 1272.18 करोड़ कर दिया गया, 58.15 करोड़ बढ़ाया गया है। कलावती है। पिछली बार 10,355.29 करोड़ रुपये है। इसके बाद सफदरजंग अस्पताल के सरन हॉस्पिटल के बजट में 19.09 करोड़ मिले थे। ये बढ़ोतरी 15.22 फीसदी की बजट में 138.34 करोड़ का इजाफा किया का इजाफा हुआ है। दिल्ली पुलिस को है। दिल्ली police traffic network develop रुपये का बजट था। पिछले साल एम्स द 4134.67 करोड़ रुपये हो गया है, यह इस बार घटकर गया है। लेडी हॉर्डिंग हॉस्पिटल का बजट 11,932.03 करोड़ रुपये अलॉट किए गए करने पर ये पैसे खर्च करेगी। पेज दो थ्री रैपिड रेल को दिए तीन हज़ार पाँच सौ छियानवे करोड़ बजट में दिल्ली एनसीआर के ट्रांसपोर्ट सिस्टम को रफ्तार देने वाले रैपिड रेल ट्रांजिट सिस्टम RRTS को तीन हज़ार पाँच सौ छियानवे करोड़ रुपये का फंड दिया गया है। सरकार से प्रोजेक्ट के लिए जितने पैसे की डिमांड की गई थी, बजट में उतनी राशि दी गई है। दिल्ली Ghaziabad Meerut rapid rail corridor की लंबाई दो किमी है। मेरठ साहिबाबाद के बीच करीब 17 किलोमीटर का सेक्शन इसी साल शुरू हो जाएगा।